नमस्कार, मैं नाजमीन खान और आप देख रहे हैं SPN9news। Bollywood के मशहूर गीतकार और शायर जावेद अख्तर लगातार ऐसे ही मुद्दों पर बोलते हुए नजर आते हैं। नागरिकता संशोधन कानून का मुद्दा हो या शाहीन बाग का मुद्दा हो या जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी का मुद्दा हो, ऐसी समसामयिक मुद्दों पर वो हमेशा अपनी आवाज़ बुलंद करते हुए देखे जाते हैं, सरकार को चुनौती भी देते हुए देखे जाते हैं। ऐसे में ही एक घटना सामने ये आती है कि यहाँ पर धर्म के आधार पर फिर राजनीति शुरू हो जाती है और पुलिस सरकार के कहने पर वो काम करती हुई भी नजर आती है। अगर सरकार के कहने पर पुलिस चलती है तो इसलिए दिल्ली में भी यही माहौल देखा जाता है कि जब उत्तर पूर्वी इलाकों में हिंसा हुई थी तो वहां पर भी पुलिस निहत्थी और एक तरीके से आप देख सकते हैं कि लापरवाही का मंजर देखने को मिला था। पुलिस की कई नाकामियां सामने आई थी, पत्थर, अ, दागते हुए वो भी दिखाई दिए थे, बेशक अपनी सुरक्षा को लेकर थे, लेकिन वहां पुलिस की कमजोरियां भी दिखाई दी थी, सुरक्षा बल को लेकर भी कहा गया था। तो अब ऐसे में ये घटना और सामने आती है जहां पुलिस को लेकर, सरकार को लेकर फिर से कड़ी आलोचना की जाती है और धर्म के आधार पर फिर आप मुद्दा बनाते हुए फिर से एक नए मुद्दे को घी में आग डालने वाला, हवा देने वाला काम करते हुए नजर आ रहे हैं। कर्नाटक सरकार ने बेंगलुरु में ईसा मसीह की एक प्रतिमा है, एक मूर्ति है, उसको हटाने का आदेश दिया। ये हटाने के आदेश देने के तुरंत बाद ही पुलिस ने क्रेन से ईसा मसीह की मूर्ति को तोड़ दिया, यानी कि हटा दिया। तो आप देख सकते हैं कि पुलिस सरकार के किन कहनों पर चलती है। ये ऐसा ही मुद्दा एक और सामने आया था जब भारतीय जनता पार्टी की कुछ एक मंत्रियों ने ये कहा था कि गांधी की मूर्ति अगर किसी दफ्तर में लगी हो तो उन्हें तोड़ देना चाहिए, क्योंकि जो गांधीवादी होते हैं वही आतंकवादी होते हैं, जो गांधीवादी विचारधाराओं को रखते हैं वही ऐसी गतिविधियों में भाग लेते हैं जो नागरिकता संशोधन कानून का विरोध कर रहे हैं। यानी कि गांधी आतंकवादी है, ये जनता आतंकवादी है, जो नागरिकता संशोधन कानून के विरोध कर रही है वो आतंकवादी है। ऐसा माहौल बनाना चाहते हैं, फिर से ऐसी बातों को हवा दी जाती है जहां पर दंगे हो सकते हैं। अब इसी को लेकर जावेद अख्तर यहां पर फिर से सामने आए और उन्होंने इस मुद्दे पर यह कहा कि मैं वैसे तो नास्तिक हूं, लेकिन मुझे शर्म आती है कर्नाटक सरकार पर जिसने ऐसा कदम उठाया और वहां पर ईसा मसीह की प्रतिमा को तोड़ दिया गया। तो आप देखिए कि यहाँ पर बढ़ चढ़ कर आगे आना चाहिए था, सरकार ने क्यों उनकी मूर्ति को तोड़ने का आदेश दिया।
क्यों ऐसे धर्म के आधार पर फिर से ऐसी राजनीति की जाती है, जहां गांधी की मूर्ति तोड़ने की बात आती है, वहीं अब ईसा मसीह की मूर्ति तोड़ने की बात आती है। कभी कुछ मुद्दे सामने आते हैं लेकिन धर्म के आधार पर ही टारगेट किया जाता है। क्यों ये धर्म का खेल खेला जाता है, जहां पर परेशान सिर्फ आम जनता होती है लेकिन सरकार अपने कदम उठा देती है बिना सोचे समझे। तो उसी को जावेद अख्तर ने अपने शब्दों में बयां किया है कि ये शर्मनाक घटना थी जहां पर ईसा मसीह की मूर्ति तोड़ दी जाती है। अब ऐसे मुद्दों को लेकर जो ऐसी घटनाएं सामने आती रहेंगी, चाहे गांधी को लेकर आई हो, ईसा मसीह को लेकर आई हो, लेकिन क्यों इन पर रोक नहीं लगाई जाती? ऐसे कदम, ऐसे बयान रुकने चाहिए, वरना हिंसा आगे बढ़ती रहेगी। इसके रोक के लिए भी कड़े कदम उठाने चाहिए, लेकिन सरकार, कानून कब इसको लेकर ऐसे सोचती हुई नजर आएगी? क्या है आपका कहना, कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और देखते रहें SPN9news।